यहन्ना का प्रकाशित वाक्य ग्यारवा अध्याए और मुझे लग्गी के समान एक सरकंडा दिया गया और किसी ने कहा उठ परमेश्वर के मंदिर और वेदी और उसमें भजन करने वालों को नाप ले और मंदिर के बाहर का आंगन छोड़ दे उसे मत नाप क्योंकि वह अन् हजार दो सो साथ दिन तक भविश्दवानी करें ये वे ही जैतून के दो पेड़ और दो दीवट हैं जो प्रत्वी के प्रभु के सामने खड़े रहते हैं और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहता है तो उनके मुह से आग निकल कर उनके बैरियों को भस्म करती है और अवश्य इसी रीती से मार डाला जाएगा इन्हें अधिकार है कि आकाश को बंद करें कि उनकी भविश्दवानी के दिनों में मेह न बरसे और उन्हें सब पानी पर अधिकार है कि उसे लोहु बनाएं और जब जब चाहें तब तब प्रत्वी पर हर प्रकार की आपत्ती और जब वे अपनी गवाही दे चुकेंगे तो वह पश्यू जो अठा कुंड में से निकलेगा उन से लड़कर उन्हें जीतेगा और उन्हें मार डालेगा और उनकी लोथें उस बड़े नगर के चौक में पड़ी रहेंगी जो आत्मिक रीती से सदोम और मिसर कहलाता है ज साले तीन दिन तक देखते रहेंगे और उनकी लोथें कबर में रखने न देंगे और प्रत्वी के रहने वाले उनके मरने से आनंदित और मगन होंगे और एक दूसरे के पास भेंट भेजेंगे क्योंकि इन दोनों भविश्दक्ताओं ने प्रत्वी के रहने वालों को सता और साले तीन दिन के बाद परमेश्वर की ओर से जीवन की आत्मा उन में पैठ गई और वे अपने पाउं के बल ख़ले हो गए और उनके देखने वालों पर बड़ा भै छा गया और उन्हें स्वर्ग से एक बड़ा शब्द सुनाई दिया कि यहां उपर आओ यह सुनवे बा गिर पड़ा और उस भुईंडोल से साथ हजार मनुष्य मर गए और शेश दर गए और स्वर्ग के परमेश्वर की महिमा की दूसरी विपत्ती बीथ चुकी देखो तीसरी विपत्ती शीघर आने वाली है और जब सात्वे दूत ने तुरी फूंकी तो स्वर्ग में इस वि गान युग राज़ करेगा और चौबीसों प्राचीन जो परमेश्वर के सामने अपने अपने सिहासन पर बैठे थे मुह के बल गिर कर परमेश्वर को दनवत करके यह कहने लगे कि हे सर्वशक्ति मान प्रभू परमेश्वर जो है और जो था हम तेरा धन्यवात करते हैं क कि मरे हुओं का न्याई किया जाए और तेरे दास भविश्वत्ताओं और पवित्र लोगों को और उन छोटे बड़ों को जो तेरे नाम से डरते हैं बदला दिया जाए और प्रत्वी के बिगाडने वाले नाश किये जाए और परमेश्वर का जो मंदिर स्वर्ग में है व बोले पड़े